प्रभू ने हम सब को एक और मौका दिया कि इस तरह से अपन सब एक साथ एकत्रित हो सके उसके लिए मैं प्रभू को शुक्र गुजार करता हूँ खास कर आज जो भाई लोग पहली बार आएं हैं उन सब का दिल से स्वागत करता हूँ मुझे उमीद है कि आप नियमित रूप से आएंगे जिससे कि हम सब एक साथ बैठ कर प्रभू के बातों की चर्चा कर सके और जिसके द्वारा हम अपने आत्मिक जीवन में अनुग्रह पा सके जैसा मैं हर संडे याद दिलाता हूँ संडे शाम का समय लोग तमाम तरह के बातों में या तमाम तरह के कामों में लगाते हैं ज्यादा तर लोग संडे शाम का समय जस्ट बाचित या इधर उधर कुछ ना कुछ करते हुए वेस्ट कर देते हैं ऐसे में समय वेस्ट करने के बदले आप एक ऐसी संगती में आए जहां कुछ आत्मिक बातों की चर्चा हो रही है ये बहुत अच्छी बात है और इस कारण मैं आप सब की प्रशन सा करता हूँ कि आपने आत्मिक जीवन में अनगर पाने के लिए इस तरह से समय निकाल कर एक आत्मिक संगती में जाने के लिए निरने लिया भाषा की समस्या आप सब अच्छी तरह से जानते हैं जो लोग लोकल लेंगविज बोलते हैं वो हिंदी नहीं बोलते हैं और जो हिंदी में हिंदी धारा प्रवा बोलते हैं वो लोकल लेंगविज नहीं बोल पाते हैं यह समस्या हर जगह है लेकिन इन समस्याओं के होते हुए भी पिछले छे महीने से हम लोग नीमित रूप से इस तरह से आते हैं आते रहे हैं जिससे की प्रभू की वाणी सुन सके और जब भी अपन इस तरह से एक साथ एकटे होते हैं तो प्रभु के वचन से बहुत सारी बाते हम सुनते हैं, पहले तो गाना गाते हैं, फिर प्रभु के वचन से या पवित्र बाइबल से बहुत सारी बातों के हमने चर्चा की है, ऐसी बातों की चर्चा की है, जिससे कि प्रभु के बारे में हमारी जानकारी बड़े और दूस दूसरा दूसरी बात कि हम प्रभु के निकट जा सकें जो पहली बार आए हैं उनको मैं याद दिलाना चाहता हूं कि बार बार मैं एक स्टेटमेंट यहाँ पर सुनाया करता हूं बच्पन में हम लोग स्कूल से तीन किलो मीटर दूर अपने घर पैदल आते थे उस समय तो प अधिप्रदेश की कठोर गर्मी में बच्चे थे बुरी तरह से प्यास लगती थी उस जमाने में तो हर जगे प्याव होते थे तो एक प्याव जहां पर हम हमेशा पानी पीने के लिए रुपते थे वहाँ दीवार पे लिखा हुआ था जब तक है जिन्दगी फुरसत नहीं मिलेगी काम से हम मैंसे हर कोई कुछ ना कुछ करना चाहता है लेकिन बहुत सारे काम नहीं कर पाते हैं जब तक है जिन्दगी तब तक फुरसत नहीं मिलेगी काम से दो बात को मत भूलना एक मृत्यू को दो इश्वर को बच्छपन में जब हम उसे पढ़ते थे तो कोई खास उसमें से बात समझ में नहीं आती थी लेकिन एक उमर हो गई तो उसके बाद ये बात स्पष्ट हो गई कि कोई भी व्यक्ति जो आया है उसको जाना पढ़ेगा वो अपने आपको रोक नहीं सकता है और इसलिए वो जो स्टेट्मेंट था ना दो बात को भूलना मत जो चाहे कल्यान एक है मौत को और दूसरा है प्रभू को धीरे धीरे ये बातें समझ में आने लगी और यही बात हम हर हफते जब यहां इखटे होते हैं तो याद दिलाते हैं एक दूसरे को कि देखो भीया अपने चारों तरफ लाखो लोग हैं बलकि करोडों लोग हैं मन माना जीवन बिता रहे हैं कोई रोक टोक नहीं है लेकिन मन माना जीवन बिताने वाले लोगों की बीच में थोड़े से ऐसे लोग हैं जिन्हों ने इस बात को समझ लिया है कि एक बार आए हैं तो जाना पड़ेगा तो कुछ ऐसा करो की जाने से पहले रोन ना पड़े पश्चताप ना करना पड़े इन बातों को बहुत ही स्पश्टता से आज से 2000 साल पहले प्रभु ईश्व ने अपने शिश्यों को बताई थी प्रभु ईश्व जिनको ईसा भी कहा जाता है अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम है जो मैं बार-बार याद दिलाता हूँ आप मैंसे कई शायद ईशा नाम से जानते हैं जनरली हिंदी जो बाइबल है इसमें ईश्यो नाम का उपयोग किया गया इसलिए मैं ईश्यो नाम से उनको संबोधित करूंगा ईश्यो ईश्यों सब एक ही व्यक्त अलग अलग एक ही नाम के अलग अलग रूप हैं प्रभु ईश्यो आज से 2000 साल पहले इस संसार में पधारे थे और अभी दो ही हफते पहले सारी दुनिया ने क्रिस्मस या क्रिस्त जैंती या ईशा जैंती मनाई थी कई लोग उसको बड़ा दिन भी बोलते हैं उसको पधारने को याद किया जाता है आज से 2000 साल पहले पधारने के बाद 30 साल की उमर में उनने अपनी सेवा शुरू की 30 साल तक वे अपने माबाप के साथ रहे लेकिन जब माबाप के साथ रहे तब ही उनने इस बात को प्रदर्शित कर दिया था कि वो एक दिव्य व्यक्ती है तीस साल की उमर में फाइनली जब उनके सेवा का कल आया तो वे सेवा के लिए निकल लिये और उन्हेंने बारा शिश्यों को चुन लिया कि चलो तुम मेरे साथ आओ और मैं जो दूसरों को सुना रहा है उसको सुन लो समझ लो क्योंकि ये शिच्छा सब लोगों के बास तुमको पहुंचाना है ये बारा शिश्यों जो थे उनमें से एक शिश्य का नाम था संत थौमा आप कहेंगे थौमा ये कैसा नाम है देखिए अलग-अलग राज अलग-अलग भाषा में अलग-अलग प्रकार के नाम होते हैं तो आज से 2000 साल पहले मध्यपूरु में वो नाम बहुत कॉमन्ट है जैसे हिंदी में राजु है राजु नाम आप चाहे केरल में आएं या मदिप्रदेश में उत्तर प्रदेश में बिहार उरीसा सब जगए राजु नाम चलता है लेकिन यही नाम अमरीका में ले जाके किसी को बता देंगे तो वो पूछेगा कि यह कैसा नाम है ठीक है तो प्रभु के एक शिश्य थे बारा जिन में से एक का नाम था थौमा आज से लगभग दो हजार साल पहले प्रभु के संदेश को लेकर इस केरल में पहुँचे थे यहां से मुझे लगता है एक तीस एक किलो मीटर उत्तर की तरफ एक प्रदेश है कुडंगलूर वहां किसी जमाने में उसके पास तक पानी के जहाज आया करते थे अब नहीं आते हैं क्योंकि नदी का पानी अब गहरा नहीं रह गया है सत्रह सो इस्वी के आसपास एक भूखंप हुआ था केरल में उस भूखंप के कारण नदी की गहराई कम हो गए और जहाज आना बंद हो गए लेकिन लगबक सत्रह सो इस्वी तक पानी के जहाज वहां आते थे और प्रभु ईशु के जो बारा शिश्य थे उस उन शिश्यों में से संत थौमा नाम के व्यक्ति प्रभु ईशु का संदेश लेकर यहां से 30 किलोमेटर दूर एक प्रदेश में आये थे और नोंने लोगों को अपनी शिक्षा दी ठीक है यह तो हो गया बैक्डराउंड अब आज मैं प्रभु ईशु के बारे में एक विशेश बात बताना चाहता हूँ प्रभु की एक विशेश्ता थी वो आम आदमी से मिलना बहुत पसंद करते थे राजे रैजवाडों से मिलने के बदले प्रभु हमेशा आम आदमी से जो मजदूरी करता है जो घरों में काम करता है जो जीवन के लिए संगर्श करता है ऐसे लोगों से मिल कर ऐसे लोगों के साथ मिल बैठ कर चर्चा करना पसंद करते थे और प्रभु की सुनने के लिए प्रभु की वानी सुनने के लिए लोग ऐसा भीड मचाते थे कि बाइबल में हिसाब है एक जगह जो पुरिश आये थे मतलब स्त्रियां थी उनकी संख्या अलग सिर्फ पुरिश ही पुरिश पाँच हजार के करीब लोग थे ऐसे लोग तूट थे प्रभु की वानी सुनने के लिए और प्रभु जब उन लोगों को शिट्शा देते थे तो बहुत ही सरल कहानियों के द्वारा शिट्शा देते थे जिन में से एक कहानी आज मैं पढ नाम के एक पुस्तक है आप पूछेंगे लूका के क्या चीज है ये भी उस जमाने के एक नाम था उस व्यक्ति ने ये पुस्तक लिखी उसके पंद्रवें अध्याय से मैं एक उस कहानी को आपको पढ़के सुनाना चाहता हूं वहां लिखा है किसी मनिश के दो पुत्र थे दो बेटे थे छोटे बेटे ने पिताजी से कहा कि पिताजी अपनी संपती में से मेरा जो हिस्सा है वो जरा मुझे बांट दीजिए एक बात बताईए किसी परिवार में जब बाप ने पुन्जी लगाई बाप ने धंदा किया और बाप ने मुनाफा या फाइदा कमाया और एक दिन छोटा बेटा कहता है कि संपती में मेरा हिस्सा उसका हिस्सा क्या है कहां से आया पुन्जी उसने नहीं लगाई प्रापर बाती है, बाप ने धंदा किया है सारे जीवन भर, वो तो कल पैदा हुआ और उसके बाद जब से पिता जी ने कहा कि देखो बेटा मेरे साथ काम करो, तो वो पिता जी के साथ काम करने लगा, आगे जब अपने उस कहनी को पढ़ते हैं, तो उसमें सपष्ठ हो जाता है कि दो बेटे पिता जी की मदद जरूर करते थे, तो मदद करने वाला जो है वो प्रापर्टी में से हिस्सा मांगले लगा, मतलब जो कुछ ऐसी बात है कि किराएदार आया और चार साल के बाद मकान मालिक से कहता है कि इस मकान में मेरे हिस्सा बांट दो, इतने ही नहीं, अपन ज जाने के बाद होता है, हर जगह, हर जगह संपती का बटवारा, थोड़े से माबाप है, जो अपने जिन्दा रहते हुए अपनी प्रापर्टी बांट देते हैं, लेकिन ऐसे लोग कम हैं और जनरली वो ही लोग बांट सकते हैं, जिनके पास इतनी संपती हो कि बांटने के बात भी अपने पास काफी कुछ बचा रहे वरना हम सब इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि बटवारा तो बाप मा के और बाप के जाने के बाद होता है और इसलिए बाप के जिंदा होते हुए यदि बेटा कहता है कि आप प्रॉपर्टी का बटवारा कर दीजिए तो बेटा ये कह रहा है कि अब आप चले जाईए मुझे आपकी जरूरत नहीं है ये बहुत ही एक प्रेम करने वाले एक स्नेह करने वाले बाप के लिए एक पिता के लिए बहुत ही इंसल्ट का काम है इतना ही नहीं एक बात और यहां पर उसने एक और गलत बात बोली इसको ध अरे कल तो पैदा हुआ फादर थुड़ पिता जी के कुछ साल उसने मदद की होगे अपने उसका हिस्सा हो गया क्या उसने थोड़ी पूंजी लगाई थी जैसा मैंने पहले कहा तो बाप का इंसल्ट करते हुए वो पिता जी से प्रॉपर्टी का हिस्सा मांगता है यहां दो भाई हैं एक पिता है प्रबु जब इस तरह की कहानिया सुनाते थे तो कहानी में बहुती गहरा अर्थ छुपा हुआ रहता था कहानी की रूप में प्रभू इसलिए बोलते थे कि एक बार एक कहानी आप सुन ले तो उसको जिन्दगी बर नहीं भूल सकते हैं मुझे तो अभी भी वो कहानिया याद हैं जो मेरी मम्मी ने मुझे तब सुनाये थे जब मैं सर्फ तीन साल का था दो साल की भी बहुत सारी बाते याद हैं लेकिन कहानिया तीन साल से उन्होंने सुने जो आज भी मुझे याद हैं तो प्रभू ने इसलिए कहानी के रूप में बताया कि ये शाश्वत सत्य कभी ना समाप्थ होने वाले सत्य हमारे दिमांग में पूरी तरह से बैठ जाए इसमें ये कहानी जो है इसमें पिता इश्वर को प्रदर्शित करते हैं जब हम उस कहानी को आगे पढ़ते हैं तब ये बात स्पष्ट हो जाती है कि इस कहानी में पिता इश्वर के स्थान पर है बड़ा बेटा हमारे ही समानाने जो लोग है उनको दिखाते हैं च्छूटा बेटा मुझे और आपको दिखाता है जो पिता के सन्रिट्षिंड में रहके पिता से जो कुछ मिल सकता है उन सब चीजों का आनंद लेके बाद में पिता से जैसी बात नहीं करनी चाहिए वैसी बात करते हैं लेकिन मैं ये भी आप दिलाना चाहता हूँ कि इश्वर दयालू पिता है और इस कारण यहाँ इस कहानी में पिता ने कोई रोक टाक नहीं की कुछ भी नहीं यहां लिखा हुआ है कि पिता ने उनको अपनी संपती बांट दी उनकी संपती नहीं बेटे ने कहा कि उनकी संपती बांट दें उनकी नहीं थी संपती पिता की थी लेकिन पिता दयालू थे और इस कारण उनने अपनी संपती बांट दी आज से कुछ हफते पहले मैंने ये बात आपको बताई थी कि प्रभु हम में से हर व्यक्ति को लेकर जाँच पड़ताल करके हमारे विश्वास को जाँच कर हमारे विश्वास को और मजबूत करते हैं इस बेटे ने जो बात मांगी थी वो गलत थी इसके बावजूद पिता के कंट्रोल में सब कुछ था पिता जानते थे कि उनको क्या करना है लेकिन वो चाते थे कि बेटा सच्चाई समझ जाए और इस कारण उनने अपनी संपती उनको बाठ दी ठीक है आगे हम पढ़ते हैं बहुत दिन ना भीते थे कि छोटा पुत्र सब कुछ इखटा करके दोर देश को चला गया इखटा कैसे करेगा उस समय तो संपती जो है वो जानवरों के रूप में होती थी वो लोग उठ पालते थे गधे पालते थे गाय बैल पालते थे और जितनी संपती एक आदमी की होती थी वो जानवरों के रूप में होती थी और बाकी संपती जमीन के रूप में होती थी आप ना तो जानवर ना जमीन जो है उसको पोटली में बांग के आप दूर नहीं जा सकते इसका मतलब है कि पिता जी ने संपती बांट दी बेटे ने जल्दी से जल्दी धनी आदमी का पुत्र, जिसको घर में किसी चीज की कमी नहीं थी, आगे हम पढ़ते हैं, तो देखते हैं, किसी चीज की कमी नहीं थी, सारी प्रापर्टी को बेच बाच के विदेश क्यों चला गया, एक कारेंट था उसके जीवन, उसकी जीने का जो तरीका है, उससे हमको मा गया और वहां कुकर्म में अपनी संपत्ति उड़ा दी मतलब उसको इतने धनी व्यक्ति के मतलब इस सारे विश्य के मालिक के घर में उसके बेटे के रूप में जब वो रह रहा था तब उसको एक बात के आजादी नहीं थी बुरे कर्म कुकर्म का मतलब है बुरे कर्म उसको लगता था कि देखो यहां रोज उठना पड़ता है रोज सुबह दूआ करनी पड़ती है माँ बाप की आज्या माननी पड़ती है अच्छे रास्ते पर चलना पड़ता है अच्छे लोगों से दोस्ती करनी पड़ती है नई ये सब जो है गुलामी है मैं इस गुलामी से छूटना चाहता हूँ और मैं ऐसी जगे जाना चाहता हूँ जहां ना तो मेरे बाप, ना मेरी माँ ना मेरे बड़े भाई की नजर हो वहाँ जाकर मैं मन माना जीवन बिताना चाहता हूँ यह है इस कहाने का सार ठीक है जो इश्वर से मिला था उसका उपयोग करके उसने इश्वर के विरुद जीवन बिताया और मैं आज आप से यही बात पूछना चाहता हूँ मेरे प्रिये भाई बेहन हम सब को जीवन इश्वर से मिला है जीवन इस संसार में सबसे बड़ी संपत्य है आप कहेंगे कि ब्रदर मेरा जीवन तो बहुत कठिन जीवन है इसको आप संपत्य कैसे कहते है कठिन हर एक का जीवन है आपको आपका जीवन कठिन लगता है मुझे मेरा जीवन कठिन लगता है यहां जो केरल है इसकी लोकल भार्षा में कहावत है आपने यहां देखा होगा हाथी बहुत है केरल में अब तो क्रेन आ गए हैं लेकिन फिर भी लकडी बड़े बड़े लकडी के जो धूट है उसको खीचने के लिए हाथी का उपियोग होता है इसलिए यहां की local भाषा में एक कहावत है कि हाथी को पेड भारी लगता है क्योंकि कटे हुए पेडों को हाथी खीचता है हाथी को पेड भारी लगता है लेकिन चीटी को चावल भारी लगता है मतलए एक पेड के comparison में जरा सा चावल उसमें क्या वजन है मैं और आप एक चा आवल यहां रखके फूख देंगे तो वो उड़ जाएगा लेकिन चीटी जैसे अल्प प्राणी के लिए वो भारी है इसी तरह से है जीवन मेरा जीवन मुझे भारी लगता है आपका जीवन आपको भारी लगता है मेरे दोस्त को अपने जीवन भारी लगता है हम मैंसे हरे क को अपने जीवन भारी लगता है लेकिन हम ये बात भूल जाते हैं कि हमारे जीवन में जो भार है वो हमारे स्रिष्टा प्रभू ने जान बूचकर हमको अपनी कैपैसिटी सामर्त के अनुसार दिया है देखिए चीटी से कोई कटा हुआ पेड़ नहीं खीचवाता और हाथ ही से कोई चावल का दाना उठवा कि इधर से उधर नहीं रखता है दोनों जानवरों से उसका जो भी मालिक है वो उस जानवर की जो सामर्त है कपैसिटी है उसके अनुसार काम करवाता है इसी तरह से ईश्वर ने मुझे और आपको इस संसार में जहां भी रखा है वहाँ पर जो भी जीवन में दर्द दिया है जो भी दुख दिया है वो हमें से हरेक को अपनी अपनी सामर्त या कपैसिटी के अनुसार दिया है आप कहेंगे लेकिन ब्रादर इसके बावजूद मेरे जीवन में जो समस्या हैं उसको आप नहीं समझ सकते सही है आपके समस् आपके जीवन में दी है वो तो समझते हैं और उन्हों ने ये समस्या आपको इसलिए दी है कि उस समस्या के द्वारा आप आपके जीवन में आपको जो जिम्मेदारी दी है उस जिम्मेदारी को पूर्ण कर सके इस छोटे बेटे ने इसको नहीं समझा वो तो मनमानी करना चा सब कुछ इखटा करके दूर देश चला गया, वहाँ कुकर में अपनी संपत्ती उड़ा दी. उड़ा क्यों दी? संपत्ती या पैसा, खर्च ही खर्च करो, दो दिन में खतम हो जाता है. पैसा अपने आप पेडों पर नहीं उपता है. पैसे के लिए पूंची का उपयोग करना पड़ता है. मैं अक्सर ये अखबार में लगबग हर दिन घटना आती है, और इन दिनों जो नोट बदले, तो ऐसी घटना कुछ ज़्यादा ही होने लगी है, कि एक आदमी दो लाख रुपया उसके मालिक ने उसके हाथ भेजा कि फलानी जगह देया, और वो दो लाख लेके वो भाग गया. मेरे प्रिये भाईयों, दो लाख रुपय से कोई आदमी कितने दिन जी सकता है? मान लीजिए एक आदमी अपना खर्चा परिवार सहीत एक महिने में दस हजार में चला लेता है, तो दो लाख से बीस महिना, मतलब दो साल भी नहीं, उसके बाद क्या होगा? अरे जो पैसा चोरी करके भाग गया, उसने ये नहीं सोचा, कि इतना जो अमाउंट मुझे दिखता है, बीस महिने के बाद मैं क्या करूँगा? एक तरफ से तो कानून के सामने मैं अपरादी हो गया, दूसरी और पैसे का कोई जरिया नहीं है, इस छोटे पुत्र ने इस बाद को नहीं पहचाना, कि पैसा सिर्फ खर्च करने का रास्ता हो, तो वो ऐसा खतम हो जाता है, जैसे कि गड़े से पानी लीक हो रहा हो, उसके बाद क्या होगा? उसने नहीं सोचा था, मैं और आप, प्रभू ने मुझे और आपको जो जीवन दिया है, इस जीवन का सही उपयोग करने के बदले, यदि हम गलत उपयोग करते हैं, तो प्रभू ने मुझे और आपको जो पूंजी दी है, उसको मिस्यूस कर रहे हैं, उसका दुर्विनियोग कर रहे हैं, लेकिन प्रभू ने मुझे और आपको जो पूंजी दी है, जब हमारे हाथ पेर कमजोर हो जाएंगे तब भी हमारे पास इतनी पूंजी होगी कि हम दिन प्रती दिन खाना खा सकें। इस छोटे से केरल में एक यक्ति की कहानी मैंने सुनी है जिसको छाती से लेकर नीचे तक जो पूरी तरह से पैरलाइज़ है। चल नहीं पाता है अरे चल ना छोड़िये वो खड़ा नहीं हो सकता है। बस छाती से उपर दोना हाथ उसके काम करते हैं आँख और दिमांग अच्छी तरह से काम करते हैं। उसने अपने एक दोस्त को मदद के लिए कहा और उस दोस्त की मदद से उसने एक लंबे से कार को लेकर इस दोस्त की मदद से उसको ऐसा डिजाइन किया कि लेटे लेटे वो उस कार को चला लेता है। जो जिसे बिस्तर पर पड़ा रहना है उसने डिजाइन करके ना केवल अपने लिए कार बनाया। जब उसने इस कार की जानकारी अखबार वालों को दी तो अखबार वालों ने उसके बारे में सब जगे खबर पब्लिश किया। तो पचासो रिक्वेस्ट आए कि हमारे लिए भी डिजाइन कीजे हमारे लिए भी डिजाइन कीजे हमारे लिए भी डिजाइन कीजे और इस तरह से जो लोग चल फिर नहीं पाते थे उन लोगों के लिए उनकी जरूरत के और उनकी सामरत के एनुसार वो गाड़ी चला सके इस तरह की गाड़ियों को उसने डिजाइन करना शुरू किया और इस तरह से डिजाइन करके वो लगपती और करोड़पती बन गया वो कह सकता था ईश्वर ने मेरे साथ कैसा अन्याई किया है नहीं उसने इस बात को समझा कि उसके जीवन में इश्वर ने जो कमजोरी दी है उस कमजोरी के साथ साथ उसको बुद्धी भी दी है और उसके दो मजबूत हाथ दी हैं जिससे कि वो इश्वर की मदद से अपने स्वयम की मदद करे और पचास और लोगों की मदद कर सके इस तरह से उसको ईश्वर ने बुद्धी के रूप में जो पूंजी दी थी उस पूंजी को लेकर उसके जीवन में जो परेशानी थी उस परेशानी का हल करने के द्वारा उसने अपनी परेशानी और पचासों लोगों की परेशानी के लिए हल निकाल दिया जीवन समय बर्बात करने में नहीं है समय ईश्वर की इच्छा के अनसार उपयोग करने में जीवन में आर्था आता है इस छोटे बेटे नी इस बात को नहीं समझा उसको लगा कि मैं अपनी इच्छा के अनसार जीवन नहीं बिता पारा इसलिए मेरे जीवन में कोई खुशी नहीं है दूसरी और ये आदमी जो पूरी तरह से पैरलाइज रे उसने अपनी जीवन में इतनी परिशानिय होते हुए भी वो इश्वर ने उसको जो बुद्धी दी थी उसकी मदद से उसने अपनी जीवन में खुशी पैदा की रिजल्ट क्या हुआ इसको भी देखे जो हम जहां भी अपनी पूंजी लगाते हैं उसका असर भी होता है यहां लिखा हुआ है चाउदा जब सब कुछ खर्च कर चुका तो उस देश में बड़ा अकाल पड़ा जो व्यक्ति अपनी पूंजी सही रीती से उसका निवेश करता है उसका उप्योग करता है चाहे देश में हर तरह की समर्दी हो या देश में अकाल हो उसके पास हमेशा कुछ ना कुछ रहता है इसने तो जो इसके पास था उसको बरबात कर दिया और उसके बाद अकाल पड़ा क्या हुआ उस देश के निवासियों में से एक केहा जा पड़ा उसने उसे अपने खेतों में सूर चराने के लिए भेजा प्रभु ईशु ने जब ये कहानी सुनाई थी उस समय यहुदियों के लिए सूर एक वर्जित जानवर था पूर्ण रूप से वर्जित जानवर था एक करोणपती बाप की संतान अपनी लापरवाही के कारण अपने बाप को धता बता के प्रापर्टी लेखे उसने कुकर्म में जाके बिताया और फाइनली जब वो भूका हो गया तो उसको वह काम करना पड़ा जिसको बच्पन से जिससे वो घ्रणा करता था आगे हम पढ़ते हैं वो चाहता था कि उन फलीओं से जिने सूर खाते थे अपना पेट भरे लेकिन कोई उसको कुछ नहीं देता था उस इलाके में एक विशेश प्रकार की फली होती थी मैंने यही फली राजस्थान इलाके में देखी है हर जगे जाडियों की रूप में वो लगी रहती है उसको यह दिया आप काटेंगे उसको चबाएंगे तो उसमें एकदम से मुर्ची जैसा टेस्ट जाता है उसको सर्फ सूर जैसा जानवर ही खा सकता है तो काट काट के वो सूर को जो खिलाये जाता था यह इतना भूका हो गया था वो चाता था कि वो फली जिसको सिर्फ सूर जैसा जैनवर खा सकता है जिसको मनिश अपनी जीब पर नहीं लगा सकता उसमें से चार फली मिल जाए तो मैं खा लू मेरे प्रिये दोस्तों, भाईयों, बहनों इश्वर मेरे और आपके जीवन में जो कुछ देते हैं वो पूंजी है आप कहेंगे कि मेरे जीवन में तो बहुत कठिन बातें प्रभु ने जी हाँ, आपको जो कठिन बातें दी हैं वो भी प्रभु के द्वारा दी गई पूंजी है जिस तरह से वो आदमी जो पैरलाइस था उसने अपने जीवन को पुंजी के रूप में यूज़ किया अपने बुद्धी के द्वारा उसी तरह से आपके जीवन में जो कुछ हीश्वर ने दिया है वो आपकी पुंजी है लापर वही से उसको ये दि उड़ा देंगे तो फाइनली मेरी और आपकी स्थिती वही होगी जो इस पुत्र की थी जो सूर का भोजन खाना चाता था वो भोजन भी कोई उसको देने के लिए तयार नहीं था यहां लिखा हुआ है कि कोई उसको नहीं देता था सत्रा तब उसको होश आया जब उसको होश आया तब वो कहने लगा मेरे पिताजी के घर में कितने ही मजदूरों को मजदूरों को हैं बेटे को नहीं मजदूरों को भोजन से अधिक रोटी मिलती है मजदूरी अलग यहां उनकी मजदूरी के बारे में नहीं लिखा है मेरे पिताजी के घर में जो लोग मजदूरी करते हैं उनको मजदूरी तो मिलती ही है उनको इतनी रोटी मिलती है जिसकी उनको जरूरत नहीं है मतलब खाने पाते हैं इतना उस घर में नोकरों को मिलता है और उस घर के छोटे पुत्र मेरी हालत यह है कि सूरों को जो भोजन दिया जाता है वो भी कोई मुझे देने के लिए तयार नहीं है कब उसने ये बात अपने आप से कही जब उसको होश आया अभी तक क्या था बेहोश था बेहोश से मेरा मतलब यह नहीं था कि सो रहा था जीते जीते में खुली आँखों के द्वारा खुली आँखों के साथ रोच के जीवन में जब हम काम करते हैं तब भी ऐसा हो सकता है कि हमको होश नहो उसको बेहोशी कहा जा सकता है इस बेटे को तब होशाया जब सब बर्बात कर दिया, अकाल पढ़ गया, सूरों को चराना जो कि उनके जीवन में सबसे घिनोना काम था, वो करना पड़ा और सूरों का बोजन भी उसको कोई नहीं दे रहा था, तब होशाया कि मेरे घर में जो दास हैं, उस जमाने में आजक किलके समय नहीं होती थी मजदूरी, उस समय गुलामी प्रता थी, वो लोग बंदूआ मजदूर थे, मेरे घर में जो बंदूआ मजदूर हैं, उनको ना केवल उनकी मजदूरी मिलती है, इतनी रोटी मिलती है कि उनको बचा कर रखते हैं, मैं यहां भूखा मर रहा हूँ, जब उसको यह होश आया, तब उसने अगली बात कही, क्या उसने अगली बात कही, मैं अब उठकर पिताजी के पास जाऊंगा, उनसे कहूंगा कि पिताजी मैंने ईश्वर के विरुद में, मतलब आपके विरुद पाप किया है, मैं इस योग ही नहीं कि आपका बेटा कहलाओं, मुझे एक गुलाम के रूप में रख लीजिए, देखिए, जब आदमे के पास सब कुछ होता है, तब सब कुछ होते हुए भी उसको अपने जीवन में हमेशा कमी नजराती है, परेशनी नजराती है, घटी नजराती है, आप कहेंगे कि शैद ऐसा नहीं है, एक सीमा से ज़्यादा है जब अपने जीवन में पैसा आ जाए, तो आदमी को सब कुछ सुख ही सुख है, नहीं ऐसा नहीं है, मेरी सारी पढ़ाई लिखाई नोकरी सब मधिप्रदेश के चंबल इलाके के ग्वालियर में हुई है, ग्वालियर के कई नगर सेट, करोड़ पती, मेरे क्लास फिलोस थे, उनके जीवन में जो हो रहा है, वो मैं बहुत क्लोज ली जानता था, जिन में एक जो की करोड़ पती का करोड़ पती था, हम दोने एक ही बेंच पर बैट कर पड़े थे, एक बार मैं उसके घर गया तो वो स्मोक कर रहा था, मैंने कह कि, अरे, तू ये क्या कर रहा है, तुझे किस बात की घटी है, कि जबरदस्ती जो है, तू स्मोक कर रहा है, अपने लंग्स को, अपने फेंफडे को बरबात कर रहा है, वो बोला कि, तुझे क्या मालूम कि मेरे जीवन में क्या टेंशन है, मैंने का कि अरे नगर सेट तेरे पास एक से एक बसें उसके पास बहुत सारी बसें थी प्राइविट बसें बसें हैं बिजनेस है नर्सिंग होम है तेरे पास क्या नहीं है तू लोगों को खरीदता बेचता है वो मुझसे कई बार कहता था कि इवन मैं जज लोगों को अपनी इच्छा के अनसार खरीदता बेचता हूँ सही है या गलब मुझे नहीं मालूम लेकिन ये अक्सर मुझसे कहता था उसकी जब शादी हुई तो इतना पैसा आया कि उसने कहा कि देख मैं अपने नाते रिष्टेदारों पर विश्वास नहीं करता इसलिए ये थैला ले मेरे बगल में खड़ा हो जा और पैसे इसमें डालता चला जा और लिखता चला जा कि किसने कितने पैसे दिये हैं इतना बड़ा नगर सेट था तीन साल पहले खबर मिली अचानक गुजर गया मुझसे चोटा था उमर में और आज से तीन साल पहले यदि वो गुजर गया था हो शायद एक 56-57 साल का रहा होगा उस शहर का शहर के सबसे धनी लोगों में स्वस्थ लोगों में क्या जरूरत थी लेकिन उसका भी कहना था मेरे जीवन में टेंशन है तो यदि आपको लगता है कि टेंशन सुर्फ उन लोगों के जीवन में है जिनके पास परियाप्त पैसा नहीं है तो ऐसा नहीं है इसलिए इस बात को हम समझ लें कि चाहे धन हो या धन ना हो, हम मैंसे हरेक को लगता है कि मेरा जीवन तो टेंशन से भरा हुआ है, मेरे जीवन में परेशानी है और ईश्वर नहीं ये किया है, इसलिए ईश्वर से अपने संबंध को तोड़ कर मैं जरा जाके अपनी मन मानी बिताओंगा, मन माना जीवन बिताओंगा, यही तो चोटे नहीं किया, यहाँ पिता ईश्वर को दरशाता है और संपत्ति ईश्वर के द्वारा हमारे जीवन में दी हुई बातों को बताता है, घर ईश्वर के निवास को बताता है, उसको छोड़ कर वो चला गया, कोई फ तब वो उटकर अपने पिता के पास गया, वो अभी दूर ही था कि उसके पिता ने उसको देखकर तरस खाया और दोड़ कर उसके गले लगाया और बहुत चूमा, एक बात जरा ध्यान से सोचें, जो लड़का कई महीनों से कंगाल था, भूखा था, जो सूरों को चरा रहा था, और जो ये मनाता था कि जो सूर खाते हैं, उसमें से कुछ मुझे खाने के लिए मिल जाए, उसकी क्या हालत होगी, नंगा, गंदा, बदबू से भरा हुआ, व्यक्ति होगा, अरे, जिसके पास पैसे ही नहीं थे, वो क्या, फादर के पास जाने से पहले, दाड़ी-वाडी बनवा के, बाल बना के, अच्छी तरह से शैंपू करके, नया सूट-बूट खरीतके, जूते- पहन के, फादर के, जिसके पास खाने को कुछ नहीं है, और जो सूरों के सान् रहा है उसके पास क्या है लेकिन उस बद्वो भरे बच्चे को देखकर पिताजी ने क्या किया उसको गले लगाया गले लगाने के बाद ये ने का कि है तू जाके सनानवान करके आ तब मैं तुझे चूम होगा नहीं वहां लिखा हुआ है कि एक विशेश एक बात है जिसको दियान बहुत चूमा मतलब उसके चेहरे पे चूम चूम के उसको चूमबनों से भर दिया पिता का सने इश्वर का सने मनिश का लंगन इन दोनों चीजों को हम एक साथ देखें और आज मैं यही संदेश आपको बताना चाहता हूँ प्रभू ने ये कहानी क्यों सुनाई प कई बाते बताना चाहते थे जिसमें से सर्फ एक बात मैं आज आप सब को बताना चाहता हूँ वो यह है कि प्रभू ने इस संसार में मुझे और आपको जो भेजा है उसके पीछे एक लट्श है मेरे और आपके जीवन में जो भी अच्छी बुरी बाते हैं दोनों हमारी सं पती है हमारा मूलधन है लेकिन प्रभु की इच्छा के अनुसार हम जीवन बिताएंगे या नहीं बिताएंगे यह इस बात पर डिपन करता है कि मेरा और आपका नजरिया क्या है सोचने का तरीका क्या है इस घटना के द्वारा प्रभु ने एक बात और हमको बताने की में बार बार लोगों को बताते थे कि देखो मेरे बेटे मेरी बेटी इतने साल तुमने अपने जीवन के इतने साल अपनी इच्छा के अनुसार बिताया अब मैं तुमारे सामने आ गया हूं खड़ा हूं मैं तुमको ये बताना चाहता हूं कि तुम्हारा ये जो जीवन है इस जीवन से मैं तुमको छुटकारा बचा मुक्ति देना चाहता हूँ मेरे पास आओ तो बिना आए मैं कैसे तुमको मुक्ति दे सकता हूँ ऐसे भी कई बेटे होते हैं जब तक उनको होश नहीं आता है तब तक यदि उनका आप सब ले जाके दें तो उठाके फेक देते हैं मैंने देखे हैं ऐसे बच्चे इसलिए प्रभू ने पिता ने तब तक इंतजार किया जब तक बेटे को होश ना आ जाए आज प्रभू ये शू मुझ से और आप से यही कहते हैं कि मेरे बेटे मेरी बिटिया इस संसार में पिछले 20, 25, 30 या 40 साल तुमने बिता लिये हैं ना अपनी इच्छा के अनुसार बिता लिया जैसा जीवन बिताना चाहते थे वैसा बिताया संतोश मिला क्या खुशी मिली क्या तुमारे जीवन में कुछ स्थाई पर्मनेंट आनंद आया क्या नहीं आया तो मेरी बेटी मेरे बेटे इस बात को समझो कि तुमारे जीवन में यदी स्थाई पर्मनेंट आनंद नहीं आया वो इसलिए नहीं आया कि आज तुक तुम अपने रास्ते पर दोड रहे हो तुम अपनी दिशा में जा रहे हो छोड़ दो सोचो पलट जाओ पश्चताप करो मेरे पास वापस आओ मैं दूँगा तुमको जीवन और जिस तरह से पिता ने उस बदबू से भरे हुए बेटे को गले से लगा कर उसका मुँ चुम्बन से भर दिया प्रभू ईश्चू मुझे और आप से प्रेम करके प्रेम के कारण प्रभू मुझे और आपके एक नव जीवन देना नया जीवन देना चाहते है इसलिए तो आज से 2000 साल पहले प्रभू ने सूली पर अपना जीवन दिया था प्रभू ने बार बार कहा था तुम्हारे लिए मैं अपना जीवन दूँगा मैं अपना बलिदान करूँगा जिससे कि तुम नया जीवन पा सको मैंने वो नया जीवन पाया है ये मैं इस congregate, इस सभा में कई बार बता चुका हूँ, आज से कई साल पहले जब मेरे पिता जी ने मुझे बात बताई तो मैंने का पिता जी मैं वो नए जीवन पाना चाहता हूँ पिता जी ने जो कहा उसके नसर मैंने वही घुटने टेक कर प्रभू से बुला है प्रभू मैं इस बात को समझता हूँ कि मैं पापी हूँ और मैं अपने आपको बचा नहीं सकता, जिस तरह से उस बेटे ने समझा कि वो अपने आपको बचा नहीं सकता उसको पिता के पास जाना है एक नया जीवन मिला, कब जब उसको होश आया, जब उसको अकल आई और उसने सूरों को छोड़कर जब वो अपने बाप के पास गया, उसको एक नया जीवन मिला, यहां लिखा हुआ है पिताजी ने कहा ले जाओ और दो-चार स्टेटमेंट है जिससे हम अनुमान लगाते हैं कि ले गए नो करणे रगड रगड के, मुझे लगता है अपन तो ठंड के दिनों में पत्रों से रगड के पैर साफ करते हैं न, उसको उपर से नीचे तक पत्रों से रगड के साफ किया होगा, बाल काटा होगा, दाड़ी बनाई होगी और अच्छी तरह से उन्होंने खूप सारा आयरवेदिक पाउडर लगाया होगा कि जिससे बदबू हटे, लेकिन जब सब कुछ हो गया, तो उसको एक नया वस्त्र पहनाए गया, उस परिवार के स्टेटिस के हिसाब से नया वस्त्र पहनाए गया, वो तो चाहता था कि एक दास, एक गुलाम बन जाए, नहीं, एक बार जब हम पिता के पास जाते हैं, तो पिता हमको अपना पुत्र बनाते हैं, पुत्र के रूप में स्वीकार करते हैं, इतना ही नहीं, उस समाज में परिवार का जो शासक होता था ये परिवार में, उनको अंगूठी दी जाती थी बात की तरफ से पिताजी ने का उसको अंगूठी पहनाओ मतलब वो इस परिवार का पुत्र है इस बात को डिकलेर करो इतना ही नहीं पिताजी ने कहा कि एक फीस्ट, एक पार्टी और वहाँ ऐसा ऐसी पार्टी हुई कि ऐसा नाच गाना हुआ कि बड़ा बेटा जो है दूर से ही नाच गाने को सुनते हुए आया और उसने पूछा कि यह क्या हो रहा है मेरे प्रीय भाईयों और बहनों मैं और आप प्रभू की संतान है लेकिन उस छोटे बेटे के समान लाप परवाही करके प्रभू ने जो कुछ दिया उसको बरबात करके हम अपने इच्छा के अनुसार अपने जीवन बिता रहे हैं इस जीवन में शांती नहीं है यह पूंजी कल खतम हो जाएगी यदि आपको लगता है कि मैं धनी नहीं हूँ इसलिए मेरे जीवन में परेशानी है मैंने आपको बताया मेरा दोस्त अभिन दोस्त जो नगर सेट था पी पी के उसने आपको खतम कर दिया जब भी मैं मिलता तो वो कहता था रहे तुझे नहीं मालूम मेरे जीवन में क्या टेंशन है चाहे धनी हो या गरीब हरे के जीवन में टेंशन हरे के जीवन में परेशानी होती ये प्रभू की दी हुई पुझी है प्रभू के साथ बलवा करके प्रभू से जगड़ा करके मन माना जीवन बिताने की कोशिश ना करें प्रभू के पास वापस आए, प्रभु ईश्व ने इस बात को बार बार बोला था कि मैं इसलिए आया हूँ कि तुमको जीवन मिले और प्रभु ने एक चीज़ और बोला तुमको जीवन मिले और बहुत आयत से मिले मैंने बच्पन में प्रभु को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन किया एक विशेश आनन्द है मेरे जीवन में एक कॉन्फिडेंस है मैं आज आपको यही बताना चाहता हूँ आपके जीवन में यह नई खुशी, नया आनन्द नया कॉन्फिडेंस इतने ही नहीं इस संसार के जीवन के बाद प्रभु के साथ शाश्वत हमेशा हमेशा के लिए जीवन प्रभु प्रामिस करते हैं यह है प्रभु ने यह जो कहानी सुनाई थी इसका मतलब और यह है जो मैं आप सब को आज शाम को बताना चाहता हूँ इन बातों के बारे में हम मैंसे किसी से पूच कर इसकी डीटेल्स अच्छी तरह से समझकर प्रभु यह शु को मुक्तिदाता की रूप में ग्रहंट करना न भूले एक बात और बोल कर मैं समाक्त करना चाहता हूँ प्रभु को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहंट करने के बाद भी कई बार लोग मन माना जीवन बिताते हैं, याद रखें मन माना जीवन बिताने में कोई स्थाई आनम नहीं है जो भी मन माना जीवन बिताता है मुक्ति पाने के बाद आप भी यदि कोई मन माना जीवन बिताता है तो प्रभु के द्वारा दी गई पूंजी को वो बर्बात कर रहा है उसको जीवन में कोई साई शांती नहीं मिलेगी। पूंजी के रूप में, कैपिटल के रूप में इसका उपयोग कर सके यदि आपने इसको नहीं पहचाना है तो आपका जीवन अर्थपूर्ण, मीनिंग्फुल नहीं हो पाएगा। तो आपने प्रभु को ग्रहन नहीं किया है प्रभु के पास आ जाईए। ग्रहन किया है फ